हेलो फ्रेंड्स, आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। और आइए इस वीडियो में बात करते हैं एक और पेनी स्टॉक की, Swadeshi polytex लिमिटेड। इस स्टॉक में आज फिर अपर सर्किट लग गया है और ये स्टॉक 39.70 की प्राइस में लॉक हो गया है। तो आइए इस स्टॉक का डिटेल में एनालिसिस कर लेते हैं, देख लेते हैं कि इस स्टॉक में अब हमें क्या करना चाहिए, बाई करना चाहिए, सेल करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए। इसकी फाइनेंशियल रिपोर्ट भी देखेंगे, टेक्निकल लेवल्स भी देखेंगे। तो एंड तक जरूर हमारे वीडियो को ध्यान से सुने। सबसे पहले नए आए हो हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें, बेल आइकन का बटन जरूर प्रेस कर लें, इससे आपको हमारे आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन मिल जाएगा। वीडियो अच्छी लगी इसे लाइक भी कर दें और आगे अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें। दोस्तों आइए सबसे पहले इसके स्टॉक की परफॉर्मेंस देख लेते हैं। देख लेते हैं कि शॉर्ट टर्म में और लॉन्ग टर्म में किस तरह के ट्रेंड है। फाइव डेज़ में 11.83% की रैली है, क्योंकि पहले इस स्टॉक में रेंज बाउंड काम होता आपको दिखाई दे रहा था, लेकिन अब इस स्टॉक में क्लियरली ब्रेकआउट पैटर्न देखने को मिल चुका है और ये स्टॉक अपर सर्किट में लॉक हो गया है। वन मंथ में भी बहुत ही शानदार रिटर्न्स है, नियरली 20% के अराउंड रैली इस स्टॉक में देखने को मिल चुकी है। सिक्स मंथ का डाटा देखें तो 13.75% की रैली ही देखने को मिलेगी, क्योंकि पहले बड़ी रैली होने के बाद बड़ी गिरावट भी इस स्टॉक में देखने को मिली हुई थी, लेकिन अब जरूर ये स्टॉक अपने लोअर सपोर्ट लेवल से जो है वो ट्रेंड रिवर्सल शो करता दिखाई दे रहा है। तो 30 के अराउंड इसका बहुत ही बड़ा सपोर्ट जोन बनता दिखाई दे रहा है, जबकि 39.40 यही इसका जो है वो रेजिस्टेंस लेवल है। तो 30 से लेके 40 के बीच में एक बहुत ही बड़ा इसका कंसोलिडेशन रेंज है और ये जो स्टॉक है इन्हीं लेवल्स के बीच में अभी ट्रेड कर रहा है और हायर एंड पे आपको जो है वो ट्रेड करता दिखाई दे रहा है। मींस 40 के अराउंड ही ये स्टॉक जो है वो ट्रेड करता दिखाई दे रहा है। आने वाले टाइम में यदि ये स्टॉक 40 का लेवल क्रॉस कर लेता है फिर बहुत ही बड़ा ब्रेकआउट, बहुत ही बढ़िया टारगेट इस स्टॉक में आपको देखने को मिल सकते हैं। इवन 60 तक के टारगेट भी आपको देखने को मिल सकते हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म में क्लियरली ये स्टॉक एक multibagger स्टॉक है। वन ईयर में शानदार रिटर्न्स बना के दिए हैं, 537% के रिटर्न्स इसने बना दिए हैं, जबकि फाइव इयर्स में देखोगे आप हैरान हो जाओगे, 2700% से भी ज़्यादा रिटर्न्स इस स्टॉक में लास्ट फाइव इयर्स में बन चुके हैं। और अभी भी ये जो स्टॉक है अपने हाईएस्ट लेवल से डिस्काउंट पे मिल रहा है, क्योंकि ये स्टॉक का हाईएस्ट लेवल जो है वो 60 के राउंड है। तो अभी भी ये स्टॉक बहुत ही बड़े डिस्काउंट पे आपको मिल रहा है, लेकिन हम आपको यही राय देंगे इस स्टॉक में सिप के थ्रू ही अकमुलेशन करें। मैक्सिमम डाटा देखें 892% के बढ़िया रिटर्न्स ही देखने को मिलेंगे। देखो इसकी वैल्यूएशन कितनी सही है कि पीई रेशो देखो इसकी 3 के राउंड चल रही है, मार्केट कैप 154 करोड़ का है। दोस्तों पीई रेशो को इंप्रूव करने का, रिड्यूस करने का एक ही तरीका होता है, जहाँ तो स्टॉक की प्राइस नीचे गिरे या फिर कंपनी की अर्निंग ग्रो हो। तो यहाँ पे प्राइस तो नीचे भी गिर चुकी है, लेकिन अर्निंग भी देख लेते हैं कि इसका क्या ट्रेंड देखने को मिल रहा है और इसके जो अर्निंग्स हैं किस तरह का ट्रेंड शो कर रहे हैं। यदि क्वार्टरली डाटा देखें, सितंबर 21 से लेके पहले मार्च 22 तक इसके नंबर्स ग्रो होते दिखाई दे रहे थे, लेकिन मार्च 22 ऑनवर्ड्स सितंबर 22 तक इसके जो नंबर्स हैं वो नेगेटिव ट्रेंड शो करते दिख रहे हैं। रेवेन्यू भी रिड्यूस हो रहा है और साथ के साथ प्रॉफिट और इसकी जो नेट इनकम है वो भी रिड्यूस हो रही है। तो ये आपको जरूर नोट करके रख लेना चाहिए। हाँ, यहाँ पे देखो जो सितंबर क्वार्टर में नंबर्स हैं वो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जरूर इंप्रूवमेंट शो करते दिखाई दे रहे हैं, लेकिन एनुअल बेसिस का डाटा देखो, लास्ट फाइव ईयर्स का डाटा देखो कितना शानदार ट्रेंड है। 21 में जरूर बीच में वॉलेटिलिटी है, क्योंकि जैसे आपको पता है 21 में कोविड भी आया था तो कोविड का इंपैक्ट भी देखने को मिला था, लेकिन अदरवाइज इसका जो ग्रोथ पैटर्न है बहुत ही स्ट्रॉन्ग है, बहुत ही बढ़िया है, लॉन्ग टर्म की आउटलुक बहुत ही स्ट्रॉन्ग है। तो इसका जो चार्ट पैटर्न है सेम इसकी फाइनेंशियल परफॉर्मेंस को जो है वो मैच कर रहा है। यहाँ पे देखो जैसे हमने इसका लॉन्ग टर्म का पैटर्न शो किया फाइव इयर्स का, तो फाइव इयर्स में कंपनी ने बहुत ही शानदार रिटर्न्स दिए हैं, 2700% से भी रिटर्न्स बेटर दिए हैं। मतलब पाँच साल पहले यदि आपने वन लाख रुपीस इन्वेस्टमेंट करके इसमें छोड़ दिया होता तो इसकी वैल्यू 28 लाख से भी ज़्यादा हो गई होती। दोस्तों यहाँ पे देखो पहले पाँच साल का पैटर्न कितना शानदार है, शानदार ट्रेंड शो कर रहा है, लेकिन सितंबर क्वार्टर में नेगेटिव नंबर आने के कारण इसमें थोड़ा सा खेल भी बिगड़ता दिखा है। ये स्टॉक कंसोलिडेशन रेंज में भी चला गया था, क्योंकि लोगों में भी फियर होता है, लोगों में भी पैनिक होता है कि हायर लेवल पे इस स्टॉक का प्रॉफिट बुक करें। तो जब स्टॉक हायर वैल्यूएशन पे जाता है तो वहाँ पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग तो आती है, जितना मर्जी भी फंडामेंटल स्ट्रॉन्ग स्टॉक क्यों ना हो। तो दोस्तों इसके फंडामेंटल्स एक्सेलेंट है। आरओई परसेंटेज देखोगे हैरान हो जाओगे, 879 की परसेंटेज है, जबकि ईपीएस भी बहुत ही बढ़िया है, 13% का है। हाँ, पीई रेशो बहुत ही सही है। हाँ, प्राइस टू बुक रेशो थोड़ी हायर एंड पे जरूर दिख रही है, तो मिक्स टाइप का ट्रेंड है और valuations are looking very very decent. Earning के मुकाबले इसकी प्राइस की वैल्यू बहुत ही सही दिख रही है। मार्केट डेप्थ देख लो, आज इस स्टॉक में कोई भी सेलर नहीं है और बायर इस स्टॉक में जो है वो लाइन लगा के बैठे हुए हैं। तो 31,605 की बाई की क्वांटिटी दिख रही है। तो आइए इसके दिसंबर क्वार्टर के नंबर्स थोड़े देख लेते हैं। हमारे पास दिसंबर 22 और सितंबर 22 का डाटा है। रेवेन्यू देख लेते हैं। सितंबर 22 में इसका रेवेन्यू 4.48 था मिलियंस में, ये आप देख सकते हो दिसंबर, दिसंबर 22 में ये डबल हो गया है, डबल से भी ज़्यादा हो गया है, 9.95 हो गया है। नेट प्रॉफिट देख लेते हैं, यहाँ पे भी आपको डबल से ज़्यादा ग्रोथ देखने को मिल जाएगी, 3.64 से बढ़कर 7.88 हो गया है। ईपीएस भी इसका बढ़ गया है, डबल से ज़्यादा ग्रोथ हो रही है। कैश ईपीएस भी बढ़ रहा है। ओपीएम देख लो मार्जिन्स, वो भी आपको नियरली फ्लैट ट्रेंड शो कर रहे हैं और नेट प्रॉफिट मार्जिन भी स्लाइटली जो है रिड्यूस हुए हैं, आप कह सकते हो एक तरह से फ्लैट है।
तो दोस्तों मेनली इस कंपनी का जो प्रॉफिट इंप्रूव हुआ है उसके कारण इस स्टॉक में बहुत ही बड़ा जंप देखने को मिला है। कंपनी के सेल्स वॉल्यूम में बहुत ही बड़ी ग्रोथ हुई है, जिसके कारण इस कंपनी के नंबर्स इंप्रूव हो गए हैं। दिसंबर क्वार्टर में हमने यहाँ पे जो परफॉर्मेंस शो कर रहे हैं क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे है। लास्ट क्वार्टर के मुकाबले दिसंबर क्वार्टर में, सितंबर क्वार्टर के मुकाबले दिसंबर क्वार्टर में कंपनी ने बहुत ही शानदार परफॉर्मेंस शो की है और कंपनी के मार्जिन जरूर आपको जो है वो फ्लैट ट्रेंड शो करते दिखाई दे रहे हैं। ये फ्लैट है, लेकिन सेल्स वॉल्यूम बढ़ने के कारण, रेवेन्यू बढ़ने के कारण कंपनी की प्रॉफिटेबिलिटी जो है वो बढ़ गई है। प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ने के कारण कंपनी के नंबर्स इंप्रूव हो गए हैं, मतलब जो प्रॉफिट है वो डबल से भी ज़्यादा ग्रोथ शो कर रहा है। तो यही बड़ा कारण है इस कंपनी में जो है आपको रिकवरी देखने को मिल रही है, कंपनी में अच्छी ग्रोथ हो रही है। तो आने वाले दिनों में और भी बढ़िया टारगेट इस स्टॉक में देखने को मिल सकते हैं। यदि एक बार ये जो स्टॉक है 40 के लेवल जो है क्रॉस कर लेता है तो नेक्स्ट ये स्टॉक 50 से लेकर 60 तक के टारगेट तक भी जाता आपको दिखाई दे सकता है विद इन नेक्स्ट वन ईयर। तो इसलिए आप इस स्टॉक में अकमुलेशन करते रहें। कंपनी फंडामेंटली बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक में बने रहोगे तो आपका पैसा यहाँ पे बनता रहेगा। आजकल वैल्यूएशन बहुत ही सही है, तो वैल्यूएशन पे निवेश करने का एक अच्छा मौका आपको मिल सकता है। थैंक्स अगेन, मिलेंगे नई वीडियो के साथ। अभी तक यदि आप हमारे चैनल के साथ नहीं जुड़े हो, हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लें। Thanks again.